Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर वन। अब कहोगे कल भी वर्कशीट नंबर वन की थी और आज भी मैम वर्कशीट नंबर वन बोल रही है। तो बेटा आज आपकी आई है मैथ की, MathsSubject की वर्कशीट नंबर वन 6th class के लिए, ठीक है। कल थी इंग्लिश की। ऐसे अब बेटी बेटा आपकी अब हर मतलब कि हर हफ्ते ऐसे ही आया करेंगी वर्कशीट सब्जेक्ट के हिसाब से। तो इस हफ्ते सारी वर्कशीट नंबर वन आएंगी अलग अलग सब्जेक्ट की, ठीक है। फिर अगले हफ्ते उनकी सेकंड नंबर की आएंगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और बेटा अब आपका सिलेबस स्टार्ट हो चुका है तो इसलिए सीरियस होकर पढ़ना स्टार्ट कर देना अब, ओके। और थोड़ी मेहनत भी ज़्यादा करो अब। तो आज बेटा हम जानेंगे संख्याओं की जानकारी लेंगे थोड़ी, ठीक है। तो और ये हिंदी मीडियम की है बेटा, इंग्लिश मीडियम की अलग से मिल जाएगी, कोई इंग्लिश मीडियम का है तो ओके। प्रिय छात्रों, हमने पिछली कक्षाओं में संख्याओं के बारे में बहुत कुछ सीखा। तो बेटा आपने फिफ्थ क्लास तक बहुत कुछ सीखा होगा। आइए हम संख्याओं से संबंधित कुछ समस्याओं को हल करते हैं। तो अब बेटा कुछ समस्याएं हल करेंगे संख्याओं से संबंधित। गिनतारा की मदद से संख्याओं को दर्शाइए। तो बेटा हमको क्या करना है, जो ये गिनतारा दिखाया गया है इसकी तरह हमें अपने नंबर्स को भी दर्शाना है। जैसे यहाँ पर उदाहरण के लिए दिए दिया गया है छः सौ अट्ठावन को इन्होंने किस तरीके से दर्शाया है। तो सबसे पहले इकाई है, फिर दहाई है और फिर सैकड़ा है। तो इकाई पर नंबर कौन सा है, आठ है। तो यहाँ पर आपने आठ क्या डाले, ये आपने एक तरीके से कह सकते हो बटन डाल दिए, ठीक है। और फिर आपने फिर फाइव में क्या किया, सेकंड वाले कॉलम में क्या किया, फाइव नंबर डाले, एक दो तीन चार पाँच। ऐसे ही फिर बेटा जो हंड्रेड जो सैकड़े वाले प्लेस पर था ये भी सैकड़े वाले प्लेस पर है, तो यहाँ पर आपने कितने डाले, छः डाले, ओके। अब तुम्हें ये तो पता होगा बेटा ये जैसे नंबर होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, इकाई, फिर दहाई, फिर सैकड़ा, फिर हज़ार और फिर दस हज़ार और फिर लाख, इस तरीके से नंबर चलते जाते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, ओके। अब बेटा आपको क्या करना है, थ्री ट्वेंटी फाइव को भी ऐसे ही दर्शाना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, इस तरीके से आपको गिनतारा बनाना है जिसमें आप क्या करोगे, तीन लाइन बनाओगे, ओके। ये बना ली। ये क्या है, इकाई की है, ये दहाई की है और ये क्या है, हंड्रेड की है, ठीक है, सैकड़ा की है। अब इसमें आपको क्या है बेटा, सबसे इकाई वाले पर पाँच है तो आप यहाँ पर क्या डालोगे, पाँच, एक दो तीन चार और पाँच। फिर बेटा दहाई वाले पर दो हैं तो दो डालोगे। फिर बेटा सैकड़े वाले पर कितने हैं, तीन हैं तो तीन डाल दोगे, तीन बटन डाल दिया आपने, ओके। तो ये आपका बन गया गिनतारा। ऐसे ही आप बाकी नंबर का भी बना लेना, ओके। और मुझे चलो इसमें तो दिखाने वाला है तो आपको ड्राइंग सुंदर सुंदर सी बनानी है, उम्मीद करती हूँ आप बना लोगे इसको। अब नोट, आप दी गई संख्याओं को गिनतारा की मदद से अपनी नोटबुक में दर्शा सकते हो, तो वही मैंने बताया अभी बेटा। अब क्या है नेक्स्ट, क्रियाविधि है, ठीक है, जिसमें कि आपको सात सौ उनसठ रुपये दर्शाने के लिए सौ रुपये के, दस रुपये के और एक रुपये के कम से कम कितने नोटों की आवश्यकता होगी।
तो ये आपको बताना है। तो आइए हम इसको समझते हैं। हमें आवश्यकता होगी सात तो नोट होंगे सौ रुपये के, ठीक है, तो इससे क्या हो जाएंगे, सात सौ रुपये मिलेंगे। पाँच नोट हम दस दस के ले लेंगे तो हमारे पास पचास रुपये आ जाएंगे, और नौ नोट हम एक रुपये के ले लेंगे तो नौ रुपये इकट्ठा हो जाएंगे, और इनको अगर आप प्लस करोगे तो हमारे पास सात सौ उनसठ रुपये हो जाएंगे पूरे, ठीक है। तो यहाँ पर तुमने क्या नोटिस किया कि सौ रुपये के कितने नोट लिए तुमने, सात लिए, और दस रुपये के पाँच लिए, और एक रुपये के नौ लिए। तो यहाँ तुमने एक नोटिस की बात बेटा, सात यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी है, पाँच यहाँ था, यहाँ था, नौ यहाँ था और यहाँ था, ठीक है। तो जो नंबर दिया गया है बस आपको वैसे ही लिख देना है इकाई दहाई सैकड़े के हिसाब से। तो देखो यहाँ से समझो और अच्छे से नीचे दिए गए सवालों को आप हल कीजिए। पाँच सौ छियासी बोला है तो आप क्या करोगे, जो इकाई पर आया है छः आया है तो आप यहाँ पर लिख दोगे छः, यानी कि छः रुपये के नोट, छः नोट लिए हमने एक रुपये के। बीच में क्या है, आठ है दहाई के, तो दहाई के पे क्या लिख दोगे कि हमने आठ नोट लिए दस रुपये के, और ये पाँच है सैकड़े के पर, तो क्या लिख दोगे, पाँच नोट लिए हमने सौ रुपये के। तो अगर आप ये लोगे तो कितने बनेंगे, पाँच नोट कितने के हो गए, पाँच सौ के हो गए, आठ नोट दस दस के कितने हो गए, अस्सी के, और छः नोट एक रुपये के छः हो गए, तो क्या बन गया टोटल, पाँच सौ छियासी रुपये, ठीक है। ऐसे ही बेटा अब क्या करना है, चार सौ सत्तर रुपये, ठीक है। चार सौ सत्तर में क्या करोगे, चार है तो यानी कि चार नोट सौ के, फिर सात है तो सात नोट दस के, और फिर जीरो है तो बेटा यहाँ पर जीरो यानी कि आपको एक भी नहीं लेना, या तो आप जीरो लिख दो या फिर आप यहाँ पर ऐसे छोड़ दो कि एक भी नोट नहीं लेना हमें। और जब आप जोड़ोगे तो क्या बनेगा, चार नोट चार सौ के चार सौ हो गए, सौ सौ के, और प्लस सात नोट दस के सत्तर हो गए, तो कितना हो गया, चार सौ सत्तर, ठीक है। समझ आ रहा होगा ना आपको। फिर बेटा ये ऐसे ही आप यहाँ पे कर दोगे, एक सौ सात में क्या करोगे, एक नोट सौ का और फिर जीरो है तो मतलब दस का नोट नहीं लेना आपको। फिर कितने का लेना है, सात नोट, सात रुपये के लेने, एक एक के नोट, सात नोट लेने तो कितने हो गए, एक सौ सात हो गए। ऐसे ही आठ सौ पचास, आठ नोट सौ के, पाँच नोट दस के और एक भी नोट नहीं लेना एक रुपये का, ठीक है, तो आठ सौ पचास आ जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट है बेटा, अंक तीन पाँच सात आठ की मदद से दो अंकों, तीन अंकों और चार अंकों की संख्या बनाइए, ठीक है। तो आपको संख्या बनानी है दो अंक की, तीन अंक की, चार अंक की, किसकी सहायता से, जो नंबर आपको दिए गए हैं सिर्फ और सिर्फ उनकी सहायता से। तो चलो बनाते हैं। दो अंकों की का मतलब उसमें दो नम-, दो संख्याएं होंगी, या तो आप तीन और पाँच ले लिया, मान लो ये दो अंकों की हो गई। ऐसे ही इसको आप लिख सकते हो, पाँच तीन भी लिख सकते हो, ठीक है। सात आठ, मतलब वही नंबर लेने हैं बेटा जो बोले गए हैं, ये नहीं कि दूसरे ले लोगे। पाँच आठ भी तो लिख सकते हैं। ऐसे बहुत सारे नंबर बन सकते हैं, आप चाहो तो कोई और नंबर भी बना लोगे इन तीन चारों को मिला के। मैंने सात पाँच लिख लो चाहे आप, ठीक है, या आप क्या लिख लो, पाँच सात लिख लो, कोई भी नंबर बन सकते हैं बेटा, ठीक है, सबके अलग अलग बनेंगे।
ऐसे अब तीन अंकों की संख्या बनानी है तो तीन में क्या करोगे, तीन नंबर को एक साथ लोगे, जैसे कि तीन ले ले, तीन ले लिया, पाँच ले लिया, सात ले लिया। फिर चाहे तुम पाँच तीन सात लिख लो, आगे पीछे कैसे ही लिख लो, जैसी तुम्हारी मर्जी है, बस तीन नंबर होने चाहिए, तीन अंक मतलब तीन अंक होने चाहिए उस संख्या के अंदर, ठीक है। फिर तुम चाहे इसको लिख लो आठ पाँच तीन, मतलब वही नंबर है जो तुम्हें दिए गए हैं, ये नहीं तुम अपनी तरफ से दो ऐड कर दो इसमें, वो नहीं, ठीक है, जो नंबर दिए उससे ही तो लिख लोगे। ऐसे चार चार नंबर लिखने हैं आपको, चार अंकों का बनाना है तो तीन पाँच सात और आठ ये बन गया। एक उल्टा कर दो इसको, आठ सात पाँच तीन, ऐसे और दो बना दोगे आप, ठीक है। मुझे लिख के दिखाना कमेंट बॉक्स में ताकि मुझे पता चले आपको समझ भी आ रहा है या नहीं जो मैं समझा रही हूँ। अब है बेटा बूझो तो जाने, ठीक है, देखते हैं आपको कितना आता है। अगर हमारा दहाई अंक पाँच हो, दहाई अंक कौन सा होता है बेटा, हमने अभी पढ़ा इकाई दहाई सैकड़ा हजार होता है, तो दहाई अंक हमारा पाँच रहे हमेशा, ठीक है। तो अंक जो दिए गए हैं ये वाले, इनकी मदद से चार अंकों की संख्या बनाओ। तो चार अंकों की संख्या बनानी है तो चार अंक होंगे उसमें, तो दहाई पर तो हमेशा पाँच रहेगा, इकाई सैकड़ा और हज़ार पर हम जो चाहें वो लगा सकते हैं इनमें से जो दिए गए हैं। तो मान लो हमने थ्री फोर सिक्स ले लिया, हज़ार पर तीन लिख दिया और सैकड़े पर चार लिख दिया और इकाई पर छः, तो हमारा नंबर क्या बना बेटा, तीन चार पाँच और छः। तो ये हमारा चार अंकों का संख्या बन गई, ठीक है। ऐसे आप बेटा दो और बना सकते हो कोई भी इनमें से नंबर लेके, ठीक है। मुझे लिख के आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में, ओके। तो ये थी आपकी आज की वर्कशीट बेटा बेटा और मैथ को आप जितना अच्छे से समझोगे उतना अच्छा रहेगा आपका, ठीक है। नहीं तो बाद में जाके आपको बहुत डिफिकल्ट लगेगा बड़ी क्लासेज में, तो इसको अभी से ही अच्छे से समझने की कोशिश करना और कोई डाउट आए तो मेरे से पूछ लेना, नो प्रॉब्लम, ओके। तो इस वीडियो में बेटा इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.